असलाम लेकूम, विलकम बैक टू जायका विदराना, कैसे हैं आप सब, आज मैं आपके लिए बहुती स्पेशल रेसिपी लाई हूँ, यह है प्राउन करी की रेसिपी, जो बहुती डिलिशियस बनती है, आप इसे मेरे तरीके से बनाए, बहुती अच्छे तरीके से मैं आप 250 क्राम प्राउन, यह देखिए, यह थोड़े बड़े साइस के प्राउन है, इसे हम साफ कर लेंगे और अच्छे तरह से धो लेंगे, और मैंने लिया है यहाँ पे प्यास, मैंने यहाँ पे पांच बड़े प्यास को स्लाइस में काट लिया है, और एक पूरा लेसन लिया ह लेसन को छील करके अच्छे से सारे छील के हटा दें अब इसमें जो मसाले जाएंगे वो है मैं आपको बता रही हूँ मैंने क्या क्या मसाला डाला है दो दालचीनी का टुकडा मेडियम साइज का तीन चार लॉंग है दो छोटी लाइची है एक बड़ी लाइची है एक छोटा चम्मच काली मिर्च है और देड़ छोटा चम्मच जीरा है इन सब मसालों को हम लैसन के साथ मिक्सर में डाल करके अच्छी तरह से पेस्ट बना लेंगे इसका बारीक पेस्ट होना चाहिए यह हमारे प्राउन करी का मसाला है जो पेस्ट बन के त्यार होगा तब हम इसे डालेंगे यह देखिए मैंने एक ब्लेंडर ले लिया है उसमें हम सारे मसाले अपने डाल रहे हैं और इसे हमें बारीक बिल्कुल पीसना है बस इसमें हम अप थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाला पीसने में असानी हो और इसे लिक्सर में अच्छी तरह से चला करके पीस लेंगे अब हमें कड़ाई में तेल लिया है एक टेबल स्पून तेल है यह इसे हम अच्छी तरह से गरम होने देंगे जब तेल बहुत अच्छे से गरम हो जाए तो उसमें हम साफ किये हुए अपने प्रॉंस टालेंगे यह देखिए, यहाँ पे हमें प्रॉंस को बहुत अच्छी तरह से फ्राई करना है और जितना भी इसका वाटर रिलीज होगा वो हमें सुखाना है तेल और कड़ाई अच्छी तरह से गरम होना चाहिए, तभी यह प्रॉंस फॉलो करें ठंडे तेल में कभी भी प्रॉंस को नडालें सारे जहींगे मैंने डाल दी, अब हम इसे लगातार चलाएंगे जैसे जैसे यह गरम होगा वैसे वैसे इसका कलर वाइट से ओरेंज होता जाएगा यह काम आप हाई फ्लेम पे करें, गैस भी मीना रखें, तेज गैस पे हमें इसे अच्छी तरह से फ्राई करना है अब हम इसमें आधा चमच नमक डाल दे रहे हैं ताकि फ्राई करते टाईम इसमें अच्छी तरह से अंदर तक नमक चला जाएं आप देख सकते हैं कि प्राउंस ने पानी छोड़ दिया है, इस पानी को हमें जलाना है तेज आज पे अच्छी तरह से चलाते हुए पानी को हम बिल्कुल जला देंगे आप देख सकते हैं पानी सूप गिया है और तेल छोड़ दिया है प्रॉंस में तो बस ये रेडी है अब हम गैस वन कर देंगे और अब हम त्यार करते हैं इसकी ग्रेवी के लिए मसाला त्यार करने के लिए हमने एक बरतन में दो बड़े चमच तेल डाला है इसमें हम डालेंगे दो तेज पत्ता, तेज पत्ते को हलका सा फ्राइ करेंगे, अब हम इसमें डालेंगे स्लाइस किये हुए प्याज, पांच से छे प्याज को अच्छी तरह से स्लाइस कर ले, इस प्राउन करी में प्याज थोड़ा ज्यादा जाता है, ये बेस है मसाले का ह हम इस प्यास को brown होने तक fry करना है बहुत ज़्यादा dark brown नहीं करना है लेकिन हलका brown इसे हमें करना पड़ेगा आप देख सकते हैं मैं इसे लगातार चलाते हुए brown कर रही हूँ हलका साही ये थोड़ा translucent हो गया है प्यास इसे फिर लगातार अच्छी तरह से चलाएं और ये brown होना भी शुरू हो गई है आप देख सकते हैं ये brown हो रही है बस हमें ये इतनी ही brown करनी है बहुत ज़्यदा इसे brown ना करें नहीं तो ये जल जाएंगे अब हम इसमें add करेंगे मसाले जो मसाले हमने blender में डाल करके पीसे हैं वो मसाले अब हम इसमें यहाँ पे add करेंगे ये देखिए जीरा काली मिर्च और लेसन का जो पेस्ट हमने बनाया था वो हम इसमें धीरे से डालेंगे अब हमें इन मसालों को इसके साथ भुनना है हलका सा पहले mix करेंगे और इसमें कुछ मसाले और जाएंगे वो मैं आपको बताती हूँ इसमें जाएगा एक छोटा चम्मच मिर्च मिर्च अपनी टेस्ट के हिसाब से बैलन्स करें एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर नमक according to your taste नमक हमने पहले भी डाला है तो इसलिए नमक आप थोड़ा हिसाब से डालिएगा और इन मसालों को हमें अच्छी तरह से भून लेना है मसालों को तब तक भूनिये जब तक ऑईल मसालों से सेपरेट ना हो जाए और ऑईल सर्फेस पे आ जाएगा ये देखिए मसाला भुनना शुडू हो गया है और तेल भी मसाले से धीरे धीरे अलग हो रहा है आप देख सकते हैं हमें इसे थोड़ा सा और भुनना है ताकि मसालो की जो कच्छी स्मेल है वो हट चाहे आप देख सकते हैं मसाला तेल अलग हो गया है और ये भुन भी गया है कच्छी इसमेल नहीं आ रही है मसालों से अब हम इसमें धीरे-धीरे करके प्रॉंस एट करेंगे जो फ्राई किये हुए प्रॉंस हमने रखे हैं वो हम इसमें डालेंगे तो हम प्रॉंस इसमें डाल रहे हैं अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे एक ग्लास पानी ताकि मसाले हमारे जलेना और इसे मिक्स करके हमें ढख देना है इसे हमें बहुत ज़्यादा देर अब नहीं पकाना है बस 5-6 मिनट हम पकाएंगे क्यूंकि प्रॉंस बहुत जल्दी पक जाते है ताकि हमारे मसाले और प्यास सब अच्छी तरह से गल जाए इसे हमने ढग दिया है अब 5-6 मिनट इसे पकने देते हैं 5-6 मिनट हो गए हैं अब धकन हटा के हम देखते हैं क्या हाल है प्रॉंकरी का ये देखिए तेल बिल्कुल सर्फेस पे आ गया है और मसाले भी अच्छी तरह से पक गया है प्यास गल गई है अच्छी तरह से और इसकी ग्रेवी थिक हो गई है अब यहाँ पर आपको जैसा भी खाना पसंद है आप वैसा बनाईए अगर आपको ग्रेवी और चाहिए तो इसमें यहाँ पर आप और पानी एड़ कर सकते हैं और ग्रेवी को थोड़ा पतला कर सकते हैं लेकिन यह ज्यादा अच्छी थिक करी के साथ ही लगती है इसी तरह से आप बनाईए बहुत यह टेस्टी बनेगी और बस यह बन करके रेड़ी है अब हम इसे सर्व कर रहे हैं प्राउन करी की यह रेसिपी बहुती स्पेशल और बहुती अच्छी है आप इसे ट्राई जरूर करिएगा और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए थैंक यू फॉर वाचिंग